कॉंग्रिस ने पांडुचेरी में चुनी हुई सरकार को काम न करने दिने और केंदर को विकास कारियों में रोडा अटकाने का आरोप लगाया है पांडुचेरी के मुखे मंतरी और कॉंग्रिस ने ता नारायन सामी ने दिल्ली में प्रेसवारता के दौरान कहा कि प्रदेश की उप राजेपाल किरन बेदी पिछले तीन साल से केंदर के हित में फैसले लेकर परोक्ष तोर पर मोधी सरकार को फायदा पहुचा रही है सामी ने बुदवार को प्रदान मंतरी मोदी से मुलाकात कर उप राजपाल किरन बेदी के इस्तफ़े की मांग की है उन्होंने कहा कि इस से पहले सुप्रीम कोट ने ऐसे ही मामले में दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विन के जिवाल के पक्ष में फैसला दिया था जिसके बाद उन्होंने चन्नाई हाई कोट में भी सम्भंद में अपील की है आने के बाद उनका एक्टिविटी से आधन्या डाक्टर करन बेडी ने हमारा सरकार के किलाफ हमारा कैबिने डीशन के किलाफ हमारा पुदिचेरी लोगों का हमारा सेर्विस है उसके किलाफ उन्होंने